असलम वालेकुम डियर स्टुडेंट्स, वेलकॉम बैक, xpacademy.com, जहां पर आप step by step आटो कैट उर्दू जबान में सीख रहे हैं। स्टुडेंट्स, आज की लेसन में आपको आटो कैट्स की उपर unit setups के बारे में बताऊंगा। unit setups के चीज़ है, basically जब हम लोग अपने पास कोई line ड्रॉ करते हैं तो हमें उसको किसी न किसी unit system के दर ड्रॉ करना होते हैं। unit system से ये मराद है, जब अपने पास आप कोई drawing करियेट कर रहे हो, वो आपके पास क्या fits में बनाई जा रही है, या meters के अंदर रहे कर बनाई जा रही है, cm के अंदर आप उसको रहे कर बना रहे हो, mm के अंदर रहे कर बना रहे हो, तो ये दुआंस चीज़ां आपके पास unit system कर लाते हैं। तो जब तक आपको unit system की पर काम करना नहीं आएगा, unit system अपने sets करना नहीं आएंगे, तो उस वाद तक आप autocad की ओपर ठीक तरीके से काम नहीं कर सकते हो. इसके लावब जब आप कोई न कोई अपने पास shape draw करते हो, वो आपके पास लाजमी लाजमी कोई न कोई length लेकर आती है, अब जब तक आपको length मालूम नहीं है, तो फिर भी आप autocad की पर ठीक तरह से काम नहीं कर सकते हो, तो आज की lesson भी हमने यही चीज़े देखनी है, तो आ मेरा autocad मेरे पास open हो चुका है, अब मैं जो चीज़ा आपको बताने जा रहा हूँ, वो basically क्या है, देखें, जब मैं line के पर जाता हूँ, मैं line के पर click किया, message आ जाता है, मैं line का first point किदर है, आपके पास आपका black area है, जहां पर भी आप click कर दोगे, आपका first point ही होगा, जैसे आपने पिछले वाले lessons के अंदर देखा था, मैं इसको click किया, मैं line start हो चुकी है, अब यह वो इसे next point पूछ रहा है, कहीं भी आप click कर दें, कहीं भी click कर दें, कहीं भी click कर दें, कहीं भी click कर दें, और space लगा दें, तो यह आपके पास आपकी line draw हो चुकी है, लेकिन students, सीदी सीदी line है आ चुकी है, मेरे पास मेरी shape बन चुकी है, अब यहाँ पर जो main problem है, वो problem के है, basically, यहाँ पर जो main problem मुझे face आ रही है, वो यह है, यह जो मैंने line draw की है, यहाँ से यहाँ तक, इसकी कोई ना कोई length जरूर होगी, और क्यों ना हो, क्योंकि AutoCat में जो आप का करते हो, वो आपको diagrams बनाना नहीं होता, वहाँ पर आपको वोरी diagrams बनाना, आपके पास basically दो किसम के diagrams होती है, मेरे मताबर, एक diagram होती है, जो just आपको कोई concept दे रही होती है, लेकिन AutoCat ऐसी आपके पास diagram बनाएगा, ऐसी आपके पास कोई भी shape बनाएगा, जिसकी values को देते ह हुए, आपको पास same practically भी shape बन जाएगे, तो यहाँ पर problem यह है, यह जो मेरे पास line है, यह मेरे पास कितनी है, इसको select कर देते हैं, और delete कर दे, कितनी से क्या वराद है, आपने line ली, एक point दिया, दूसरा point दे के, ऐसे clicks पे कभी भी AutoCat के पर काम नहीं किया जाता, तो dear students, ज मैंने line को select किया, delete कर देता हूँ, again मैं line के पर चला गया, मैंने इसको click किया, first point माग रहा है, कहीं भी में से click कर दूँगा, मेरा first point मैंने इसको दे दिया, अब आप line उस तरफ लेकर जाएं, जिस तरफ आपना mouse उस तरफ लेकर जाएं, जिस तरफ आपको line लेकर जाने है, up down, left or right, तो मैं right जाना पाऊंगा, लेकिन मैं यह कहता हूँ, यहाँ से मैंने click किया है, यहाँ से लेकर next point तक dear students, मुझको जो value चाहिए, वो चाहिए 12, अब 12 शायद इदर आता है, नई, शायद इदर है, नई, शायद इदर, इदर, कुछ confirm यह 12 किदर है, तो आप क्या करें हमारे पास बहुत हसान तरीका है, अपने mouse को इस तरफ लेकर जाएं, जिस तरफ आपको line चाहिए, मुझको line आ की जाना चाहिए, और just keyboard से 1 और 2, 12 इंटर कर दें, अब देखें, keyboard से मैं जैसी 12 इंटर करूँगा, खुद बखुद इदर type हो जाएगा, आपको इदर click करने क कोई भी ऐसी जरूरत नहीं है, just आपको अपने mouse के साथ, अपने line को दाइं पाइं करना है, और value type कर दें, अब जिस तरफ आपका mouse होगा, यह नहीं के right तरफ है, जैसी मैं से enter कर दोंगा, तो मेरे पास क्याओगा 12 पे जाकर, एक cuts points बना हुआ जाएगा, अब देखें, जिलीड कर देता हूं, अगेर, वापस में धर आ जाता हूं, यहाँ पर अपने पास, एक और में अपने पास लाइन ड्रॉ करें देता हूं, मैंने line लिए है, मैंने इसको point दे दिया, mouse आगी जानम लेकर आगे, अब जो मुझे line चाहिए हो, कितनी चाहिए, यहाँ पर 24 चा जाएगा, जिदर भी आपको 24 आ रहा होगा, देखें, आके पास यह cuts point आगे, अगर आप मेरे mouse के उपर देखें, बिलकल यहाँ इस जगा पे, तो आपको cuts points नजर आ रहा होगा, अगे इने mouse को इस तरफ लाया, फिर मैंने 24 टाइप किया, उपर की तरफ लेकर गया, 24 टाइ के अंदर dear students हमेशा हमें values देनी होगी है, तो जब हम values के पर रहकर काम करेंगे, हमारा काम बिलकल perfect होता जाएगा, लेकिन, लेकिन, यहाँ पर एक छोटी सी problem है, जो शायद के आपके mind के अंदर भी लाजबी करदश कर रही होगी, वो problem क्या है, यह जो मेरे पास 24 है, यह क्य चीज़ है, कहने का मतलब यह जो 24 आपने ड्रॉग किया है, क्या यह fits है, क्या यह inch है, क्या यह meter है, क्या यह centimeter है, क्या यह millimeter है, miles है, क्या है, तो dear students याद रखेगा, आपके पास मुफतलिफ systems होते हैं, जैसे मैं साथ से पहले inch और fits के बारे में आपका बताता जाओ, आपके इसमान जैसा फासला है, फर्क है, क्योंकि जो 24th inch होते हैं, वो total 2 fits बनते हैं, इसी तरह से जो 24 fits है, वो तो definitely फिर आप से उससे 22 fits जादा की value ले कर आ रहे हैं, इसी तरह से आपके पास 20 fits और 20 meter equal नहीं हो सकते हैं, इसी तरह से आपके पास 20 centimeter और 20 fits equal नहीं हो सकते हैं, तो कह करने का मतलब यह है, हर एक unit system एक दूसर से different होता है, लेकिन, लेकिन, मैं इस द्वारा से discrete कर देता हूँ, मुझे जो यहाँ पर shape चाहिए, वो यहाँ पर मुझे 2 fits की shape चाहिए, अब 2 fits के लिए अगर मैं यहाँ पर 2 enter कर देता हूँ, let's say मैंने 2 enter किया, अब मेरे पास 2 enter कर हो सकता है, 2 inch भी हो सकता है, 2 meter भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, तो जब तक आपको यही चीज मालूम नहीं है, आखे पास 2 क्या चीज है, तो आप autocad की पर काम नहीं कर सकते हैं, basically, फर्ज करो, आप यहाँ से सोधिया चले कियो, तो वहाँ पर आपको centimeter के इंदर कर काम कर तो हर जगा पे, हर country पे, एक different systems follow किया जाता है, autocads के लिए, अब autocads जिन लोगों ने बनाया, उन्होंने इस चीज को main issue रखा, यार हम एक ऐसा software बनाएंगे, जिसको कोई भी बंदा किसी भी जगा पर जाकर use करे, उसको इसके अदर कोई problem नहीं हो, तो इससे लिए उन्होंन इसके अंदर तुमाँ unit system आपके पास रखती है, मतलब, अगर एक सौधिया में जो बंदा बैठा है, अगर वो अपने system के ताफ़क से use करना चाहे, वो इसे use कर सकते है, अब एसको इसको अपने system के ताफ़क यूज करना चाहे, यूज कर सकते हैं, यह नहीं कि आपको वो system follow करना होगा, जिसको आप लोग समझते हो, आपको मालूम होना चाहिए, एक fits का चीज है, मैं आपको बताता है, हमारे पास जो एक fits होता है, इसके अंदर कितने inches होते हैं, 14, 9, 9, कितने, 12, इसके अंदर 12 inches होते हैं, तो आपका एक fit as equal to होता है, 12 inch के, समझ के बात मेरी, और आपका बिलकल idea भी होता है, अब फर्स करें, मेरा पास जो idea वो मेरा perfect है, अब मैं जिस room के अदर बैठा हूँ, अगर एक बंदा मुझे बोले, यार ये जो आपका room है, ये पिचास fits और सो fits का है, तो मैं कभी भी इस बात को नहीं मानूँगा, क्यों? मैं इस चीज को तसलि आने जा रहे हो, उसकी लंबाई चुड़ाई क्या होगी? अब अगर एक बंदा आपको बोलता है, मिरे लिए आप मुबाईल साइट बना डालो, आप उसको कहें जी, हम उसकी length रखेंगे, दो फिर्स, width रखेंगे, तीन फिर्स क्या ऐसा हो सकता है, नहीं हो सकता, जब उस आपके पास design चलती है, बारहल, जब आप line के बराते हो, आपने point दे दिया, mouse को आगी जनब लेकर, आपने type one कर दिया, enter करें, तो आपके पास one तो draw हो जाता है, ठीक है, confirm, देखें one मेने लगा है, draw हो चुका है, लेकिन मुझे one fits चाहिए, अब one fits कैसे लिए चाहता है, लिए आपको क्या करना होगा, इसके लिए आपको अपने key board से fits का mark enter करना होगा, अब fix का mark के धर होता है, मैं आपको पताय देता हूँ, आपके gets मूढऄ तो कुछ जो की बौर्ट होता है हमारा, वो कुछ हमारा इस shape का होगा, इस त facet का keyboard होता है, अब अगर आप इसे में आखे पास होता है यह आक्पास जो निशाद यह आक्पास fits का मार्ग होता है अगर यहाप इसको shift को प्रेस करेंगे तो देखें आक्पास यह वाँ पॉरट इंचेज आ जा जाते हैं प्रेस करोगे तोकर पास Frits का मार्क आ जाएगा लेकिंन जब आप Shift को सब्सक्राइघ test करोगे तो फर आप पास इंच का मार्क आ जाएगा तो ये दो चीजिती है एंच ओर Frits आपके पास होता है अपने की वोड्स में देख सकते हैं आप the question यह इश्टिउनией यह है पॉइंट दिया है माउस का की जनद ला रहे हैं आप कहते हैं मुझे वन फिट्स की यहां पर लाइन चाहिए तो आप में ड्रॉक किया वन और कीवोड से फिट्स करें शान डाल दें जैसे मैं अभी आप होता है अब जैसी मैं से इंटर कर देता हूं तो देखें मेरे पास यहां पर लाइन रह नहीं हो रही है क्योंकि मैं कहते हैं पॉइंट और आप्शन कीवर्ड रॉक्वाइट यह इसली नहीं हो रही है क्योंकि आट और क्याट कुछ मालूम नहीं है फिट्स क्या चीज़ है अब फिट्स तो मुझे मालूम है क्या चीज़ है यही चीज में आपको इस lesson ने बताऊंगा हमारे पास होती है दो चीज़ें एक होता है input एक होता है output input वो होगा जो user enter करेगा output वो होगा जो system हमें return करेगा अब जब तक आपका input और output system एक जैसे नहीं होगे आप कभी भी काम नहीं कर पाते हो फर्स करो आपको line चाहिए one fits की तो means आपको चाहिए fits तो फिर आपका input system होना चाहिए fits तो इसके लिए फिर आप क्या करोगे जब भी आप autocad के पर आएंगे सबसे पहला काम सबसे पहला काम आप format की पर जाओ यहां पर होता है unit यूनिट के पर आप क्लिक कर दें तो आपके पास drawing units आ जाता है means जो आप drawing बनाने जा रहे हो वो किस system के अंदर होगी उसकी units क्या होगे तो मैंने क्लिक किया मेरे पास देखें drop down आ चुक है मुफतल system है मेरे पास आईस्ता ऐसा सब को discuss करेंगे लेकिन आज में जो उठाने जाना वो कह है engineering इससे पहले कहता decimal decimal में क्यों होता है decimal में आ जाए नीचे आ जाए आख पास 0000000003040 and में 80 तक चलता है .80 तक आता है लेकिन मुझे जो चीज़ चाहिए click करें engineering चाहिए engineering क्यों चाहिए क्योंकि जैसे मैं engineering लूँगा यहाँ मेरे inch और fits आ जाएंगे और इंच के अंदर आपके पास क्या होता है, वन इंच is equal to था है, आठ सुतर के, तो देखें, आठ, साथ, छे, पांच, चाथ, तीन, दो, एक, कुछ भी नहीं, तो ज़्याथार हम जो काम करते हैं, वो सिंपली एंच और फिट्स के अंदर करेंगे, अगेर अंटेर करते हैं, वन और यह फिट्स का मार्क में दे डाला, अभी याज मिदे आपको बताया है, फिट्स का मार्क कैसे देंगे, बिलकल आपके इंटर की के साथ, आपके बास दो मार्क बनें, kurz को प्रेस करेंगे तो इंच का मार्क आएगा, simply अगर उसको press करें तो आके पस fits आ जाएगा तो यह मेरे पस fits आ चुका है माउस को में इस तरफ लाया हूँ जैसी मैंने इसको enter किया तो देखते हैं क्या मेरे पस line draw हुई है बिलकल मेरे पस एक line draw हो चुकी है जब यह line मेरे पस draw होगी इस means ही मेरे पस one fits की line है अब आपका fits वही fits है जो आपको practical ही चाहिए यह निकिए आप अगर एक plot की नपतोली करकर लाए हो अब आप उसके दर easily काम कर सकते हो अगेन आप डिरिशनेंट से एक line उठा लें पॉइंट से दें माउस को आपकी जाने लिए हैं फिर मुझे चाहिए two fits मैंने two fits enter किया तो मेरे पास देखे two fits की line ड्रा होकर आ चुकी है यहां पे इसी तरह से मैं अगेन इदर आ गया हूँ अब जो मुझे line चाहिए यहां पे वो मुझे चाहिए one fits और six inch की अब एक fits और six inch की dear students आप कैसे line लोगे इसका तरिके कार क्या है आपने keyword से type करना है one fits और simply साथ में inch यनिके छे मैंने type किया one उसके बाद मैंने mark डाल डाला fix fits का symbol जो होता है then फिर मैंने simple six type कर दिया अब आप यहां पर एक चीज नोट कर रहे होंगे मैं six के बाद मैंने ना तो इसको कुछ inch की value डाली है ना fits की value डाली है क्यों कि मेरे unit system जो है वो inch और fits है अब इसमें दो value है या तो inch की value है या तो fits की value है अगर आप fits का mark दे दोगे it means आपके पस fits की value है अगर आप इसके साथ कोई भी mark ने डाल देते हो it means यांके पास क्या है inch है बाराल मैंने इसको दे दिया एक फिट और चेंज, रसी मैं इसको इंटर कर देता हूँ, तो यह पर पस एक फिट चेंज ही लाइन रहा हो जाएगी, अब यहाँ पर आपको जरूर नहीं है कि आप इंच के और निशान अपने पास लेगा, एक्जेम्पल एक और में देता हू आपको, अगर आप यहाँ पर लाइन, एल इंटर करने से आप लाइन एक्टिव कर सकते हैं, आपके पास लाइन एक्टिव हो चुकी है, क्लिक करें, माउस को आगी जानब ले आए, मुझे लाइन चाहिए सिंपल 6 की, तो मैं देता हूँ 6 और इंटर कर देता हूँ, जब म मैं ने 6 इंटर किया, इस मेंस कि मेरे पास 6 इंच की लाइन ड्रॉप हो चुकी है, इसी तरह से, अगें, मैं लाइन के पर आजाओंगा, एक पॉइंट देता हूँ, अब मुझे को लाइन चाहिए, फर्स करें, एक बंदा आपको कहता है, यार ऐसा करो, 150 इंच की लाइन ल इंच के लिए, लिकिन मैं यहां पर 15 इंटर करूँगा, टार्गेट आपका अचीव हो जाएगा, आप समझ जाएंगे, 15 से क्या वराद है, एक फिट और तीन इंच, यानि कि 12 इंच जीकल टूते हैं, वन फिट्स के, और देन 12, 13, 14, 15, तो 3 इंच साथ इसमें आ जाएंग बात ने आप definitely confirm करना चाओगे, आया यार ये दो फिट्स की लाइन है के नहीं है, एक बंदेन आप होगा यार यहां से यहां तक 3 फिट्स की लाइन लगाओ, अब आपको practically उसको confirm करके बताना है, जब तक आप उसको confirm करके नहीं बताएंगे यार ये एक फिट्स की लाइन ह चाह रहे हो, confirm से क्या मराद है, आप द्वारस इसकी dimension लेना चाह रहे हो, आप द्वारस इसकी लंबाई त्राई लेना चाह रहे हो, इसकी value क्या है, तो उसके लिए फिर हम क्या करेंगे, इसकी dimensions निकालेंगे, dimension निकालेंगे तरिके कार क्या है, dimension आपके पास simply एक मैमाना हो जैसे आपके पास आपका कोई scale वगारा होगा आपका कोई tool वगारा होगा जिसके तूरू आप नापा तोली करते हो तो same dimension भी AutoCAD के अंदर यही चीज़ है आप उससे क्या करोगे नापा तोली करेंगी objects की तो dimensions निकारने का तर oxy सान है किसी भी toolbar के पर एक right-click करते है या पर उपर सामने निकल कर आ चुका है अब यह dimension toolbar है उपर देखें किसी भी toolbar के पर right-click करें यह थड़ नम्रवली क्या है dimension तो click करते हैंइब तो आपकर पास आपके बिलकिर सक्रीन के मिडल में आ जाएगी, जैसे अभी आपको दिखाई दे रही है, आप क्या करेंगे, अपने माउस को फुरलू एरिया के उपर लेकर आगया, और अपने left बाटन को माउस के hold रखें, जैसे ही आप holड रखेंगे, आपको एक बार्डर लाइन्स देखें यह आपके पास यह दूबनी हो चुकी है अगेन आपने आपको यह सिंगल कर देगा जैसी सिंगल कर देगा इसको छोड़ दें माउस को आपने छोड़ा तो इसने अपनी एजस्मेंट बना ली यहां पर अब इस पर जो सबसे पहले चीज़ है वो क्या है व अब ऊपर आएं आपके पास एक प्लस बना वा जाएगा मैं इसकेप कर देता हूं चैनसल देखें अब जरक इस शेप को समझेगा अपने माउस पांइंटर को देखें और किस चीज़ को ना देखें यह जिसको मैं मूव कर रहा हूं आंके पास प्लस बना हुआ है और इस Select Objective Dimension तो आपने क्या करना है Object की उपर एक Click कर देना है जैसी मैं Click कर दूँगा अब उपर या नीचे मुझे Click कर देना है तो मैं इसको उपर Click कर देता हूँ यह देखें जैसी मैंने उपर Click किया मेरे पास यह Shape आ चुकी है अगेन आप इधर चले जाएं इधर आएं फिर Space लगाएं 1, 2 फिर देखें इधर आजाएं Click कर दें उपर Space लगादें 1, 2 अगेन देखेगा Click किया उपर आएं प्लस बना हूँ है Space लगादें 1 और 2 तो जैसे मैं इसको कुछ points दिये है मेरे पास यहां पर कुछ values मेरे सामने आ चुकी है अब students बात यह है यहां पर क्या है यहां पर क्या है यहां पर क्या है और यहां पर क्या है इस चीज़ के लिए मैं अपने पास 11 से एक software उपन करना चाहूँगा आँको बताने के लिए बेसिकली यहां पर हो रहा क्या है यहां पर आँके पास कुछ dimensions है कुछ wording लिख हुई है wording से क्या मरात है जैसे मैं दिल लिखते है तो expcademy.com मैंने यहां पर टाइप कर दिया expcademy.com अब क्यों students आँको यह ठीक नज़र आ रहे कि नहीं नज़र आ रहा आँको यह बिल्कल perfect दिखाई दे रहे perfectly दिखाई दे रहे इसका size कितना है 100 मैंने यहां पर 100 टाइप कर दिया है लेकिन अगर मैं इसका size यहां पर देता हूँ 1 तो क्या आँको दिखाई दे रहे नहीं दिखाई दे रहे आँके पस यह बिल्कल छोटी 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 कोई shapes आ चुकी है आगे ने दिर आकर आप type कर देंगे 12 क्या दिखाई दे रहे कुछ दिखाई दे रहे आगे ने दिर आजए आप देदे 24 आप बिल्किल परफेक्ट दिखाई दे रहे हैं तो यही चीज़ आपके पास इदर है यहां के पास word होता है यहां के पास कुछ आपने word लिखे होते हैं text लिखा होता है और इसका font size होता है जैसे जैसे आप font size छोटा या बड़ा करेंगे वैसे वैसे shape आपकी छोटी या बड font size अब मसला यह है AutoCAD के अंदर font size कैसे बड़ा किया जाता है तो font size को बड़ा करने के लिए आपको एक command type करते नहीं है अब देखें mouse मेरा उपर की जानब है मैं जैसी typing करूगा automatically typing मेरी यहां पर start हो जाएगी देखेगा मैं type किया d-i-m तो command क्या है आपको किसी भी font को बड c-a-l-e skill अब जैसी में command के अंदर dim skill type करने के बाद enter कर दूगा मेरे पास एक message आ जाएगा message क्या है कहता है enter new value for dim skill dim skill के लिए new value enter करें अब brackets के अंदर आ जाए bracket के अंदर दो word लिखें एक लिखा हो है fits दूसरा लिखा हो है inch यहां पर मुझको यह बता रहा है मेरा जो पु थीक तरह से दिखाई नहीं दे पा रहा यहां देखें मैं ठीक तरह से इसको नहीं देख रहा सेम इसी कंडिशन है आप यहां पर क्या one को देख पा रहे हैं नहीं देख पा रहे हैं बिलकल नहीं देख सकते हैं यहां पर one को देखें मैंने one enter किया तो आप one को नहीं देख स कोई आपको changing नज़र आएगी नहीं अगर आपने selection किया है किसी चीज़ को अब आपको नज़र आएगी वो changing तो यहाँ पर क्या होता है जब आपको size दे देते हो उसके बाद आपको slide करते हैं वो कैसे slide करेंगे आप dimension update यह नहीं कि यह बटन autocad को यह बताएगा हमारा dimension method अपडेट हो चुका है चीज हो चुका है आप भी अपने आपको update काड़ डालो अब कैसे होगा यह काम आप इसके परे click कर दें रैसे click किया message select object तो dear students आपने क्या करना है एक point और यह दूसरा point आपने दे दिया देने के बाद इंटर कर दें रैसे म कोई चीज बहुत ज़्यदा पड़ी हो जाए आप उसको द्वारा से छोटा कर सकते हो again t-i-m-s-c-a-l-e dim scale again मैंने क्या type किया dim scale spelling मैं द्वारा से type कर देता हूँ आपके लिए अगर mistake हो जाए तो देखें t-i-m-s-c-a-l-e dim scale dim scale type करने का आपने इंटर कर देना है मैंने इ मैंने पास size था one fits, यह निके 12 से क्या मराद होती है one fits, अब one fits size बड़ा आपको दिखाए नहीं दे रहा, तो one से छोटे क्या size देते हैं, यह निकि मैं इसको देता हूँ six inch simply, तो again update के पर आ जाए, तो हम जिसको select कर दें, enter कर दें, तो देखा, जैसे मैंने six दिया, तो मेरे सामने तुवारे तुवाम चीज़ें आ चुकी है, dim scale, dim skill, मैं इसको size देता हूँ four, वापस मैं update के पर आ गया, मैंने दौर जीज़ें select की है, और enter कर दिया, तो देखें, size मेरा और चोटा हो चुका है, तो इसी तरह से dim skill देने से आपके पास आपका, यह जो font size है, चोटा यहां बड़ा हो जाएगा, लेकिं, do you students, यहां पर problem यह है, मैंने यहां पर line डाली थी, कितनी, one fits की, तो यहां पर उपर क्या मेरे पास message आ रहा है, 12.0000, sorry, मैं इसको understand नहीं कर पाया, यह कह चीज़ें, इस तरह से 24.00, sorry, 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 मुझे कुछ मालूम नहीं यह कह चीज़ें, क क्योंकि मैंने यहां पर type किया था, 6 inch, यहां पर मैंने type किया था, 1 fit और 6 inch, यहां पर मैंने type किया था, 2 fits, again, मैंने यहां पर type किया था, 1 fits, तो यह दो चीज़ें, जिसके मतलिक मैं आपको कह रहा था, शुरू में, हमारे पास दो चीज़ें होती है, एक हमारे पास होता है input एक होता है output, तो dear students, जो आपके पास आपका input हो, वो ही आपके पास आपका output भी होना चाहिए, बिलकल, यह नि किया कि मैं आपके साथ उर्दू में बातचीत कर रहा हूं, तो must है, आप भी मुझे उसका answer उर्दू में ही दो, गोया, ऐसा ना हो कि मैं आपसे उर्दू में बातचीत करूँ, आप मुझे उसका reply, let's say बंगाली जबान में दे रहे हो, let's say आप मुझे अपना हिंदी जबान में दे रहे हो, चैनीज में दे रहे हो, तो उसको मैं समझ नहीं पाऊंगा, तो बेतरीन तरीका यह होता है, जिस द्राइंग निकालकर अपने वर्कर्स को दूँगा, वो भी एंच और फिट सी चाहिए समझ रहे होंगे, तो इसलिए dear students, हमारे पास दो जीज़े होती है, एक होता है input, एक होता है output, तो जो आपका input होना चाहिए, dear students, वही आपका output भी होना चाहिए, बिलकल, तो इसके लि आपके पास आता है dimension style, dimension style के दर चले जाएं, तो आपके पास है modified, modified में देखें, आपके पास क्या है यहाँ पर, again, इदर आजाएं, आप by to for line के दर आएं कि हमें के दर जाना होगा, text के पर जाना होगा, sorry, primary parameters के दर, units के दर जाना होगा, sorry, primary parameters, units के पर आजाएं, और यहाँ और उसे कहते हैं इंजिनेरिंग फिट्स रेंच ओके क्लोस अगें कुछ भी चेंजिंग नहीं हुए है चेंजिंग हो चुकी है इदर आएं वापस क्लिक करें स्पेस लगाएं एक पॉइंट और दूसरा पॉइंट टेका स्ट्रेंट्स यहां पर मैंने टाइप किया था 15 तो पंदना इसे क्या मिलादा है एक फिट्स और तीन इंच तो यह रेटान हो गया अगें आपड़ेट के बनाएं तुमाब चीज़ां को स्लेट करता रहें तुमाब चीज़ां के पास स्लेट हो चुकी है और जस्ट एंटर करने अपने कीवोर्स से रेसिवन इसको इंटर किय तो देखा वन फिट्स टू फिट्स वन फिट्स सिक्स एंच और टू फिट्स तो यह मुझको तुमाब मेरी वैलियो पर्फेक्ट रेटान करके दे रहा है अब अब अटर कैट को पता चल गया यहार हमारा इन्पूट और आउल्पूट उनिट सिस्टम जो है वो क्या है इ एक ओलाइन ले लेता हूं लेट सेंफ फाइट्स मैंने फाइफ इसलाइन लगा डाली यह दर आ जाता हूं स्पेस लगा दिया एक पॉइंट दूसरा पॉइंट डिया एंट इसको टाइप कर दिया वन फेट्स अपडेट एंटर कर दे देखें मेरे पास यह चीज़ें में लिए नजर आ चुकी है तो दिया सुनिट्स बैसिकली यह चीज़ होती है जब भी आप आप आटोकेट के पर आओगे सो से पहला काम आपके क्या करना होगा अपने इंच और फ्रिट्स जाइट करने होगे कैसे देखीगा निक मतार फिर रपीट कर देता हूं लेट से हमार यह फिर्स ड्रीइंग है मैंने जैसे अटोकेट उपन किया सो से पहला काम फ्रमेट की इंदर जाओंगा यूने इंजिनिरिंग फिर सारींच ओके फिर कन्फर्म कर लें फॉरमेट्स डीमेंशन स्टायल मोडिफाइट इंजिनेरिंग फिर सारींच ओके लोग्रोज लाइन पॉइंट एफेट लाइन सीधी है मौसक को अगे लाइन वान टूफेट्स टाइप किया इंटर करते हैं तो देखा स्टूरेंट्स यह बेसिकली हमारा हर मरतबा रेगुलर काम है अब यहां पर हमने क्या सिखा अपने यूनिट्स मनाना हमने सिखे हैं जब हमें अपने यूनिट्स मनाना आ जाएंगे तो हम एजिली आटोकेट के पर काम कर लेंगे लेकिन जब तक हमें यूनिट्स मनाने नहीं आएंगे तो हम अपने आटोकेट्स के पर काम नहीं कर सकते हैं तो dear students ये तो था हमारा आज का lesson जिसमें हमने देखा हम अपने unit setups कैसे करते हैं तो इसी तरह से students हम आइस्ता आइस्ता से आगे continue चलते जाएंगे आइस्ता आइस्ता से ज़रूरत सिर्फ इस बात की है आपको साथ साथ practice करनी है ऐसा ना उस्ता आइस्ता आप आट्रोकेट को सिखने की खुशी में जजबाती में एक ही दिन सारे lesson लेकर बैठ जाएं मैं आपको यही मश्रूरत दूँगा आप step by steps एक एक lesson रोजाना की बेस पर या दो lesson रोजाना की बेस पर इस से उपर न जाएंगे आप क्योंकि जब आपको दो lesson आपने लिए एक lesson लिया उसकी आपने practice की जब वो आपको समझाएगा तो फिर आप आगे हसानी से चल पाएंगे तो students यह था हमारा आज का lesson तो मज़ीद मौलूमात के लिए और या update के लिए प्लीज विजट कर सकते हैं आप हमारी website www.xpacademy.com end में जब आपका कोई course complete हो जाएगा आपसे टेस्ट लेने के बाद हम लोग आपको एक safety care भी issue करते हैं जिसकी hot copy बज़री ITCS आपके पताए हुड्रेस के मताबग आपको बेह दी जाती है इसके अलावा अगर आपको इन videos की master copy चाहिए तो आप हमें call कर सकते हैं या आप हमे किसी भी वस्त आप कोई भी problem है अब हमें email कर सकते हैं इसके लिए हमारा address है xpacademy.com या आप हमें हमारी help line पे किसी वस्त call कर सकते हैं 03439017779 अपना ख्यार रखेगा अपनी दौा में हमें याद रखेगा इन्शालला next lesson में फिर हाजर होते हैं उस वक तक के लिए आप से जाज़ चाहेंगे अला हाफिज असलाम वालेकम